नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मार्केट लाइव में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और मार्केट लाइव में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं यहां पे एक बुलेटिन जानकारी सोयाबीन के ऊपर। लेकिन सोयाबीन पर गहराई से चर्चा करने से पहले आप लोगों को बताना चाहूंगा, इस बात से अवगत कराना चाहूंगा कि भारत में ओमिक्रॉन के जो केसेस हैं धीरे-धीरे अब बढ़ते ही जा रहे हैं। यहां तक कि भारत में ही नहीं, ही नहीं सिर्फ और सिर्फ विदेशों में भी जो ओमिक्रॉन है वो अपने पैर लगातार पसारता नजर आ रहा है। अफ्रीका से शुरुआत हुई है ओमिक्रॉन की और कई देशों ने तो अफ्रीका से आने वाली और जाने वाली फ्लाइटों पर प्रतिबंध भी लगा दिया है और भारत भी अब इसको देखकर काफी ज्यादा अलर्ट हो चुका है। हम अक्सर देखते हैं कि जब भी कोई महामारी आती है या कोई ऐसी स्थिति बनती है, सिचुएशन ऐसी क्रिएट होती है जिसमें लॉकडाउन वाली परिस्थितियां बनती हैं, तो ऐसे में सबसे पहले जो व्यापार हैं वो बंद हो जाते हैं, फैक्ट्रियां बंद हो जाती हैं, स्कूल कॉलेजेस, व्यापार सब कुछ ठप पड़ जाता है, जिसकी वजह से लोगों को काफ़ी ज़्यादा आर्थिक नुकसान उठाना पड़ता है। ऐसे में लोगों को चिंता रहती है कि उनके घर का खर्चा कैसे चलेगा, बच्चों के स्कूल की फीस कैसे जाएगी। तो इसके लिए आपको अब परेशान होने की ज़रूरत नहीं होने की ज़रूरत नहीं है। इस चीज़ के लिए आपको Mybigbliss ऐसा प्लेटफॉर्म दे रहा है जिस जिससे आप लॉकडाउन में घर बैठे-बैठे भी पैसा कमा सकते हैं। ना ही इसके लिए आपको कोई फीस देनी है और ना ही कोई चार्जेस देने हैं। फ्री में अपना स्टोर बनाएं और लॉकडाउन में घर बैठे-बैठे पैसे कमाएं। आपको बता दें कि आपको सिर्फ इतना करना है कि फ़ोन उठाना है अपना, गूगल प्ले स्टोर पर जाना है और Mybigbliss ऐप को डाउनलोड करना है। Mybigbliss ऐप को आपको डाउनलोड करना है और इंस्टॉल करना है। M Y my B I G B L I double S, my big bliss, इसको इंस्टॉल करना है और इस पर आपको अपना एक स्टोर बनाना है। स्टोर में आप अपना स्टोर का नाम, अपने स्टोर की इमेज और आप क्या प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं वो इसमें जानकारी डाल सकते हैं। और इस पर रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको ऐसा सच कुछ कोई बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं देनी होगी, जैसे नॉर्मल रजिस्ट्रेशन होता है वैसा ही रजिस्ट्रेशन होगा। और इसी के साथ साथ आप घर बैठे-बैठे लॉकडाउन में भी पैसे कमा सकते हैं और पूरी भारत से अपने घर बैठे-बैठे ऑर्डर्स पा सकते हैं। ना ही आपको कोई प्रमोशन करना है, ना ही कुछ करना है। Mybigbliss वेंडर्स के लिए एक ऐप है, उन व्यापारियों के लिए, ट्रेडर्स के लिए ऐप है जो लॉकडाउन में भी घर बैठे-बैठे पैसा कमाना चाहते हैं। और ज़रूरी नहीं कि इस ऐप से पैसा कमाने के लिए आपको आपके पास पहले से ही कोई दुकान होनी चाहिए या फिर आपको कोई कंपनी खोलनी पड़ेगी, जैसा बाकी ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स पर होता है। इस ऐप में बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। Mybigbliss पर एक ठेले वाला भी अपना फल फ्रूट कुछ भी बेच सकता है अगर वो चाहे तो। तो अब लॉकडाउन में पैसों की चिंता छोड़ दीजिए, क्योंकि Mybigbliss आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म दे रहा है जिसमें आप लॉकडाउन में भी घर बैठे-बैठे पैसा कमा सकते हैं। तो इसी के साथ शुरू कर लेते हैं, चर्चा कर लेते हैं सोयाबीन के ऊपर। आप लोगों के काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे हमारे पास कि सोयाबीन के ऊपर कुछ शो करें, सोयाबीन के ऊपर कुछ नया लेकर आएँ, तो उसी हम आपके लिए एक बार पेश कर रहे हैं, एक बार फिर से सोयाबीन की ऊपर चर्चा करने जा रहे हैं। यहाँ पे हमने सोयाबीन की कीमतों में बुआई के समय से शुरुआत कर रहा हूं मैं। ये जब सोयाबीन की बुआई कर हो चल रही थी तब सोयाबीन का बीज उपलब्ध नहीं था, ना भारतीय किसानों के पास ना ही सरकार के पास। और ये चर्चाएं थी कि बड़ा ही शोर मचा हुआ था कि सोयाबीन का जो रकबा है इस बार कम रह सकता है, और रकबा कम रहेगा तो ऑब्वियस सी बात है कि सोयाबीन की जो उत्पादन है वो भी कम ही देखने को मिल सकता है। लेकिन धीरे-धीरे सोयाबीन के जो बीज था उसकी ब्लैक मार्केटिंग होनी शुरू हो गई। हालांकि किसानों ने जैसे तैसे कर्जा ले लेकर दस हजार रुपये क्विंटल तक बीज खरीद कर सोयाबीन की बुआई कर दी। और फिर उसके बाद हमने देखा था कि वायदा में तो तेजी बन गई थी अच्छी खासी, वायदा कारोबारी तो अपनी तेजी लेकर चला गया, चले गए थे, लेकिन जो सोयाबीन किसान था वो बेचारा फंस गया था। वो कैसे, वो भी बता देता हूं। फिर ये आंकड़े आने शुरू हो गए कि सोयाबीन की बुआई का जो रकबा है वो धीरे-धीरे बढ़ता नजर आ सकता है, क्योंकि पहले सोयाबीन की बुआई का रकबा कम रहने की खबरों के चलते ज्यादातर सोयाबीन किसानों ने सोयाबीन की बुआई में सोयाबीन के रकबे में बढ़ोतरी कर दी, और जो किसान सोयाबीन भी नहीं उगा रहे थे उन्होंने भी सोयाबीन उगा दी। ऐसी खबरें बीच में आने लगी, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं जो सोयाबीन बाजार था, जो कि हमने दस हजार ग्यारह हजार रुपए क्विंटल तक ज्यादा देखा था, वो धीरे-धीरे टूटता नजर आया। उसके बाद अचानक से फिर पोल्ट्री इंडस्ट्री नींद से जागी। पोल्ट्री इंडस्ट्री का कहना था कि अगर सोयाबीन इतनी महंगी हो जाएगी तो उनकी जो लागत है वो भी बढ़ जाएगी, लेकिन ये नहीं सोचा कि किसानों की भी लागत बढ़ रही थी, सोयाबीन किसानों की लागत। फिर पोल्ट्री इंडस्ट्री ने सरकार से मांग करी सोया खली के आयात की। सरकार ने 12 लाख टन जीएम सोयाबीन के आयात की मंजूरी भी दी, जिसमें से लगभग साढ़े छह लाख टन आयात भी हो चुका है, और जो बाकी बचा कुचा है पोल्ट्री अब फिर से सरकार को चिट्ठी लिख रही है। वर्तमान में सरकार से चिट्ठी लिखकर मांग करी है कि इसके जो सोया डीओसी यानी सोया खली का जो आयात की जो अवधि है वो कि मार्च 2022 तक बढ़ा दी जाए।
लेकिन इसी बीच सोयाबीन किसानों का ये सवाल है कि तब पोल्ट्री इंडस्ट्री कहाँ थी जब सोयाबीन किसान महंगा बीज खरीद कर सोयाबीन की बुआई कर रहे थे? तब क्या किसी को ये ज्ञात नहीं हुआ था कि अगर सरकार उस समय सोयाबीन का आयात नहीं करेगी और देश में पहले से ही सोयाबीन की इतनी किल्लत है तो सोयाबीन की कीमतें बढ़ जाएंगी? तो उस समय बढ़ती कीमतों पर अंकुश लगाने के लिए और किसानों को बीज मुहैया कराने के लिए, अवगत कराने के लिए क्यों नहीं उस समय सरकार ने या पोल्ट्री ने कोई कदम उठाया? और अब क्यों सोयाबीन किसानों को जब कुछ कीमतें सुधर कर मिलनी शुरू हुई हैं तब क्यों उनके ऊपर ऐसा कोई ठोस कदम उठाया जा रहा है? हालांकि सरकार ने पोल्ट्री की इंडस्ट्री की तरफ से अब जो दोबारा से चिट्ठी लिखी गई है उस पर अभी तक कोई जवाब नहीं दिया है। कहीं ना कहीं पोल्ट्री इंडस्ट्री की जो मांग है ये कहीं ना कहीं अब खारिज होती नजर आ रही है, क्योंकि आगे अब चुनाव भी आने वाले हैं तो सरकार को भी सब कुछ देख दाख कर चलना है। दूसरा, सोयाबीन किसान पहले से ही मुश्किलों का सामना कर रहे हैं। जब सोयाबीन किसानों ने दस हज़ार रुपये क्विंटल बीज खरीदकर सोयाबीन की बुआई करी है तो इसी से लगा सकते हैं कि लागत कितनी आई होगी जब बीज ही इतना है। और वर्तमान में वायदा की बात करें तो वायदा में सोयाबीन अड़सठ सौ पर देखने को मिल रही है और बात करें अगर हाजिर की तो हाजिर में भी लगभग यही दाम देखने को मिल रहा है। लेकिन हाजिर में भी हमने कीमतें थोड़ी ऊंची जाती हुई देखी थी। प्लांटों की तरफ से ठीक ठाक भाव निकल के सामने आए थे, क्योंकि प्लांटों के भी पास सोयाबीन का स्टॉक नहीं है और अगर उनको अपने प्लांट्स चलाने हैं तो सोयाबीन का स्टॉक उनको रखना ज़रूरी है, जिसकी वजह से प्लांटों ने भी इस बार ऊंची कीमतों पर सोयाबीन की खरीदारी करी है। ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि जब प्लांट वाले इतनी ऊंची कीमतों पर सोयाबीन की खरीद कर रहे हैं और जो सोयाबीन किसान है वो भी अपनी सोयाबीन अब धीरे-धीरे स्टॉक करके चल रहे हैं, क्योंकि सोयाबीन किसानों को पता है कि जब नुकसान हुआ था तब ना ही सरकार ने और ना ही किसी दूसरे इंसान ने उनकी मदद करी थी। उन्होंने फिर खुद ही निर्णय लिया कि अब वो अपनी सोयाबीन में खुद ही तेजी लाकर छोड़ेंगे। किसान इसके लिए प्रतिबद्ध हैं और लगातार दिन रात एक करके मेहनत भी कर रहे हैं और स्टॉक करके चल रहे हैं। इसी बीच हमने वायदा बाजार में काफी ज्यादा सोयाबीन की कीमतों में उथल-पुथल होते हुए देखी है। सोयाबीन जहां लगभग दो सप्ताह पहले 6900 के ऊपर गई थी, फिर वहां से हमने सोयाबीन की कीमतों में एक भारी करेक्शन बनते देखी और सोयाबीन की कीमतें नीचे में 6000 तक जाती नजर आई। वहीं अगर बीते सप्ताह की बात करें तो बीते कारोबारी सप्ताह हमने सोयाबीन की कीमतों में निचले स्तर से रिकवरी बनती देखी है। अब क्या भाव रहे थे एक हफ्ते के दौरान, कितनी मंदी तेजी देखने को मिली थी, कितने हाइज लगते नजर आए थे वायदा में, इस पर एक नजर डाल लेते हैं। तो जैसे कि आप अब अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं कि सोयाबीन में एक हफ्ते में कितनी उठापटक देखने को मिली है। अगर विश्लेषण किया जाए इसका कि सोयाबीन में एक हफ्ते में कितनी उठापटक देखने को मिली है, तो मैं इस बात को एक लाइन में कुछ इस तरह से कंक्लूड करना चाहूंगा कि सोयाबीन में जहां से लेवल्स टूटने शुरू हुए थे, लगभग उसी लेवल्स पर अब सोयाबीन की जो कीमतें हैं धीरे-धीरे बढ़ती नजर आ रही हैं।
सबसे पहले ये हम दिसंबर वायदा की बात करें एनसीडीएक्स के सोयाबीन की, तो हमने 29 नवंबर को सोयाबीन में छियासठ सौ पचास पर सोयाबीन का वायदा बाजार खुलते देखा था और इस दिन छह फीसदी का निचला सर्किट लगता नजर आया था। जैसा आप अपने स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, 5.99 का नेगेटिव परसेंटेज दे रखी है वहां पे, वो लगभग छह फीसदी का निचला सर्किट है। ये वो दिन था जब सोयाबीन में 6900 के ऊपर भाव जाने के बाद ऊपरी स्तरों से मुनाफा वसूली बनती नजर आई थी। इसके बाद हमने 29 नवंबर के बाद 30 नवंबर को भी सोयाबीन में और निचला स्तर आते देखा। तीन फीसदी का लो सर्किट उस दिन भी लगता नजर आया था और जो सोयाबीन थी बासठ सौ पर खुलती नजर आई थी और छह हजार साठ का लो लगा था। तो यानी कि इन्हीं दो दिनों के अंदर सोयाबीन इतनी गिर चुकी थी कि 6900 के बाद से सीधा 6060 का लो लगा दिया था। फिर हमने 1 दिसंबर से देखा कि सोयाबीन में फिर से निचले स्तरों से खरीदारी निकली। इकसठ सौ का लेवल पे क्लोजिंग हुई थी, इकसठ सौ पर ही खुली थी लगभग, और चार फीसदी की साढ़े चार फीसदी से ज़्यादा की तेजी सोयाबीन में 1 नवंबर को बनती नजर आई, आ, 1 दिसंबर को बनती नजर आई। उसके बाद धीरे धीरे हमने देखा कि 2 दिसंबर और 3 दिसंबर होते होते सोयाबीन की कीमतों में फिर से तेजी दर्ज की गई। 3 दिसंबर को हमने सोयाबीन में छियासठ सौ अड़तालीस का हाई लगते देखा था और लगभग चार फीसदी का ऊपरी सर्किट लगता नजर आया था। आपको बता दें कि सोयाबीन में लगातार फिर हमने तेजी बनती देखी थी और अभी भी आज भी देख रहे हैं सोमवार के दिन, हफ्ते के पहले कारोबारी दिन, सोयाबीन की कीमतों में एक ठीक-ठाक तेजी बनती नजर आई है। भाव 6800 के ऊपर का सोयाबीन ने हाई लगाया है। सोयाबीन एक बार फिर से तेजी की ओर अग्रसर होती नजर आ रही है और ये किसानों की ही मेहनत का नतीजा है जो कि हाजिर के साथ साथ वायदा में भी तेजी लाता नजर आ रहा है। इससे पहले क्या हुआ था कि वायदा में गिरावट के चलते हाजिर में गिरावट आई थी, लेकिन अब इसका उल्टा होता नजर आ रहा है, जैसा कि होना भी चाहिए कि हाजिर में तेजी के चलते वायदा में तेजी बनती नजर आ रही है। और जो जानकार हैं, जो जितने भी एक्सपर्ट्स हैं, वो भी अभी वायदा बाजारों में सोयाबीन की कीमतों में तेजी का ही रुझान बता रहे हैं। गौर करिएगा, ये मैं अभी वायदा की बात कर रहा हूँ, मैं हाजिर की बात नहीं कर रहा हूँ। वायदा बाजार में जानकारों के अनुसार सोयाबीन की कीमतों में तेजी का ही रुझान है। सोयाबीन की कीमतों में हमने करेक्शन आती देखी जो जरूरी भी थी, निचले स्तर से रिकवरी बनी है और जो सोयाबीन की कीमतों को अभी और ऊपर में लेकर जा सकती है। आपको बता दें कि सोयाबीन के जो एक्सपर्ट्स हैं, जो मार्केट एक्सपर्ट्स हैं, वो अभी यही बता रहे हैं कि सोयाबीन की कीमतों में वायदा बाजार में आगे जाके, जैसे कि अभी अड़सठ सौ का लेवल देखने को मिल सकता है, तो सोयाबीन इतनी ताकत दिखाता है अभी भी कि ऊपर में वायदा बाजार में 7100 से लेकर 7200 के बीच लेवल टच करता नजर आए, ये लेवल भी छूता नजर आए। तो सोयाबीन की कीमतों में वायदा बाजार में अभी तेजी का ही रुझान है। यहीं से अब बात करेंगे यहाँ पे हाजिर मंडियों की। हाजिर मंडियों में भी हमने सोयाबीन की कीमतों में ठीक-ठाक तेजी बनती देखी है, फिर से तेजी बनती नजर आ रही है, क्योंकि जो सोयाबीन किसान है वो अपनी सोयाबीन को मंडियों में लेकर काफी कम दिख रहे हैं और जो आवकें हैं लगातार कम होती नजर आ रही हैं।
और जो एक्सपर्ट्स हैं वो सोयाबीन किसानों को यही सलाह दे रहे हैं कि सोयाबीन किसान अभी बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें, कोई भी ऐसा डिसीजन ना लें किसान जल्दबाजी में कि उनको नुकसान हो जाए, क्योंकि हमने देखा है कि महामारी फिर से आ रही है, कोरोना का नया वेरिएंट भारत में भी आ चुका है, कुछ केसेस देखने को मिल चुके हैं। सबसे पहले तमिलनाडु में, फिर दिल्ली में भी एक केस देखने को मिला है जो कि लगातार अब बढ़ ही रहे हैं। तो ऐसे में किसी को नहीं पता कि आगे लॉकडाउन लगेगा नहीं लगेगा, ये जो नया वेरिएंट है कोरोना का ये कितना खतरनाक रहेगा, आगे जाके क्या परिस्थितियां होंगी। तो ऐसे में कभी-कभार जो मार्केट्स में जो और बाज़ार में जो खबरें चलती हैं, इसकी वजह से जो किसान हैं उनको कभी-कभी बहकाया भी जाता है। दूसरा, कभी किसान भी आर्थिक, कहीं उनको आर्थिक चोट न लग जाए, इसकी वजह से भी वो अपना माल ऐसे ही निचले दामों पर बेच देते हैं। लेकिन जानकार अभी किसानों को यही सलाह दे रहे हैं कि बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें। ऐसा भी नहीं कह रहे हैं कि होल्ड करके स्टॉक करके चलो, लेकिन ये भी नहीं कह रहे हैं कि अभी माल निकाल दो। ये आप परिस्थितियां देख कर चलें कि आपके राज्यों में, आपके इलाकों में कैसा व-, कैसा माहौल बनता नजर आ रहा है महामारी का, क्या प्राइसेस हैं, क्या आपकी लागत निकल रही है, नहीं निकल रही है, उसी के हिसाब से ही अपना डिसीजन लें कुछ सोयाबीन में कि आपको सोयाबीन रखनी है, बेचनी है या फिर कैसे करना है। ये टोटली किसानों का डिसीजन होगा, क्योंकि आगे लॉकडाउन की परिस्थिति लगे या ना लगे किसी को नहीं पता, कोई इसकी भविष्यवाणी नहीं कर सकता है, ना आप ना मैं ना कोई दूसरा इंसान। तो ऐसे में किसानों को ही ये फैसला लेना है कि उन्हें आगे अपनी सोयाबीन बेचनी है या स्टॉक करके चलनी है, क्योंकि हो सकता है कि अभी कुछ लोग किसानों को बहकाएं कि आगे लॉकडाउन लग सकता है, मंडियां बंद रहेंगी, क्या करोगे इतना सोयाबीन का स्टॉक करके, तो इससे अच्छा है कि अभी बेच दो। किसान कोई भी जल्दबाजी ना करें, सोच समझ कर ही कदम उठाएं। किसानों को जागरूक होने की ज़रूरत है, क्योंकि किसानों, सोयाबीन किसानों ने पहले से ही इतना नुकसान झेल लिया है, तो अब उनका फैसला होगा कि अपनी सोयाबीन के साथ वो क्या करते हैं। दूसरा, विदेशों की बात करें यहाँ से, तो विदेशों में भी हमने सोयाबीन की कीमतों में और इसकी मांग में तेजी बनती देखी है। भारत में सोयाबीन की मांग और सोयाबीन तेल की मांग में तो तेजी देखने को मिल ही रही है शादी के सीजन के चलते, साथ-साथ विदेशों में भी तेजी बनती नजर आई है। इसका मुख्य कारण है अमेरिका। वो कैसे, वो भी बता देता हूं। अमेरिका में गेहूं और मक्का, इन दोनों के दाम इतने ज्यादा बढ़ गए हैं कि इन दोनों के विकल्प के तौर पर, इनके ऑल्टरनेटिव्स के तौर पर अमेरिका में सोयाबीन को इस्तेमाल किया जा रहा है। सोयाबीन की खपत थोड़ी बढ़ गई है, जिसका असर भारत में भी सोयाबीन की कीमतों पर पड़ता दिखाई दिया है। दूसरा, एक्सपोर्ट में थोड़ी कमी आई है। चाइना में, चाइना की तरफ से डिमांड कम हुई है भारतीय सोयाबीन की। चाइना ब्राजील के पोर्टों से खरीदारी कर रहा है और <clears throat> भारत में वायदा बाजार में भी पाँच फीसदी सर्विलेंस मार्जिन बढ़ा है एडिशनल मार्जिन है, बड़ा है, जिसकी वजह से सोयाबीन की कीमतों पर हमने दबाव देखा था। लेकिन विदेशों से मांग आना और सोयाबीन किसानों द्वारा सोयाबीन का स्टॉक कर लेना और कुछ जो बारिश फिर से बनती नजर आई है अभी हाल फिलहाल के अंदर, उससे भी जो फसल है वो भी कहीं ना कहीं दागी हो सकती है एक बार फिर से, जिसकी वजह से जो अब अगला सीज़न होगा सोयाबीन की बुआई के लिए, उसमें सोयाबीन का बीज थोड़ा कम रहने की आशंका रह सकती है अगर बारिश की वजह से ज़्यादा सोयाबीन ख़राब होती है तो। अगर नहीं होती है तो भी ठीक-ठाक ही रहेगा, बुआई ईजिली की जा सकेगी। तो ये था छोटा सा सोयाबीन के ऊपर अपडेट कि सोयाबीन में भी हाल फिलहाल में कैसी सिचुएशन है, कैसी स्थिति है, आगे क्या कीमतें रह सकती है और किसानों को अभी क्या करके चलना सही रहेगा, एक्सपर्ट्स क्या बता रहे हैं। तो आशा करते हैं आपको हमारी सोयाबीन के ऊपर ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आपके कुछ सवाल हैं, अगर आपको जानकारी साझा करना चाह रहे हैं सोयाबीन के ऊपर, तो कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट छोड़ सकते हैं। फिलहाल मार्केट लाइव में अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार यूं ही बना रहेगा Market Times TV पर।
झटपट दुकान स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।